यहाँ पूरे बारह साल के बाद निकली है फ्रेंड्स हमारी रॉक्सी वॉक पे। बारह साल के बाद इसलिए क्योंकि घर में इतनी जगह है कि ये अपने घर और आँगन में ही घूम सकती है। आज फ़र्स्ट टाइम निकली है इतनी दूर। यहाँ रॉक्सी को पानी पिलाया जा रहा है क्योंकि वो बहुत थक चुकी है पत्थरों के बीच चलकर, पर वो पानी नहीं पी रही है, डर रही है बहुत ज़्यादा। सभी लोग यहाँ पे रॉक्सी को बहुत प्यार कर रहे हैं क्योंकि वो इतनी ज़्यादा थक चुकी है। पहली बार पत्थरों के बीच चली है, वो भी कम से कम तीन किलोमीटर दूर जाकर वॉक पे निकली है। तो बस इसीलिए, इसलिए हम सभी लोग यहाँ पे रॉक्सी को रेस्ट करवा रहे हैं ताकि ये थोड़ी देर रेस्ट करे और चैन की सांस ले, क्योंकि ये बुज़ुर्ग भी हो चुकी। देख लो फ्रेंड्स, रॉक्सी अपनी मासी के साथ कितने मज़े के साथ चल रही है टनल में। आज इसको लग रहा है सब कुछ नया नया कि मैं कहाँ पहुँच चुकी हूँ टनल में। जैसे ही मैं घर पहुँची, सबसे पहले किया अपने प्लांट्स को पानी देना शुरू, क्योंकि हम लोग इसमें बहुत कम पानी देते हैं। ये है क्रासुला प्लांट और मनी प्लांट। मनी प्लांट को तो डेली दे देते हैं, पर क्रासुला जो है ना, इसको कम पानी देना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा पानी देने से ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज सुबह से ही पता क्या हुआ है, कैसे पता नहीं गेट खुल गया तो हमारी रॉक्सी भाग गई घर से बाहर। तो बस पूरा दिन उसी को ही दौड़ाने का काम है सबको, पर वो किसी के भी साथ अंदर नहीं आ रही है। तो चलो आप लोगों से मिलाती हूँ, साथ ही जाते हैं इवनिंग वॉक। तो देखते हैं हमारी रॉक्सी कहाँ है बाहर। तो मैं उसके लिए चेन ले जा रही हूँ, अगर पास आई तो हम उसको अपने साथ ही वॉक पे ले जाएंगे, अगर नहीं आई तो।
यहाँ पर हमें एक माता जी मिले जो कि हमें हर रोज़ ही मिलते हैं जब हम वॉक के लिए निकलते हैं। तो आज हमने इनसे पूछ ही लिया कि आप अकेले क्यों, आपका डॉग कहाँ है? तो कहने लगे मेरा डॉग तो मर चुका, क्योंकि उसको किसी ने इतनी बुरी तरीके से मारा है। तो बस उसी की बातें सुना रहे थे, कह रहे थे कि मेरा डॉग बहुत ही प्यारा था, उसके बिना अब मेरा बिल्कुल भी मन नहीं लगता, उसको ना जाने किसने बहुत बुरी तरीके से मारा है। चौदह दिन तक हॉस्पिटल में रहा है और चौदह दिन के बाद उसने आखिरी सांस ली। अब इनका मन नहीं करता दूसरा डॉग पालने के लिए। तो बस वही सब सुना रहे थे।
बेज़ुबानों के साथ अगर एक बार प्यार हो जाए तो उसके बाद मन नहीं लगता। तो पता नहीं किसने इनके डॉग को इतने बुरे तरीके से मारा है। बस वही बातें सुना रहे थे। ये बहुत ही अच्छे हैं, हमें हर रोज़ मिलते हैं जब हम लोग वॉक पे निकलते हैं। तो बस आते जाते हम इनके साथ थोड़ी थोड़ी सी गपशप मार लेते हैं। इनको भी अच्छा लगता है और हमें भी।
तो तुम्हें आज सोच रही मेरे को नहीं पता बेटा।
ग्राउंड में है ऊपर एक पेड़।
मेरे को नहीं है मैं का पता बेटा।
वो मैंने आज सुना मुझे दीदी के मुझ काफल पता तेरे को काफल?
हाँ। क्या होते का मैंने तो देखे नहीं हाँ नहीं होते ना काशी का हाँ तो हमारे नहीं होते का
उन्होंने काफल खाया नाम तो सुना है।
कहाँ होते हैं वो? क्या बोलते हैं?
तुम्हारे बाबा अपना।
राजगढ़ mahira ने खाए हुए हैं काफल?
नहीं होते ना।
नमक डाल के खाओ ना बहुत ही टेस्टी।
खाए हुए ग्राउंड में नहीं पीछे। हमारे को दीदी मैं हमारे।